Hello, welcome back, welcome to engineers platform. Hello guys, आज का टॉपिक डिस्कशन है हमारे लिए speed control of DC motor. DC motor के स्पीड को कैसे कंट्रोल करा जाता है, ये बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट हो जाते हैं ये एक तरीके से, क्योंकि मोटर का आउटपुट क्या है, स्पीड, रोटेशन, उसी को कंट्रोल करना है। जनरेटर में तो आउटपुट क्या है, वोल्टेज करंट, तो वहाँ तो आउटपुट वोल्टेज रेगुलेशन देखा जाता है। लेकिन जब करंट मोटर की बात करें तो मोटर का आउटपुट होता है हमारे लिए स्पीड। स्पीड स्पीड को कैसे कंट्रोल करें। सपोज that कभी हमारा इंडस्ट्री रनिंग मोड में है, रनिंग मोड में है उस टाइम बारह सौ आरपीएम चाहिए, तो आपके प्रोडक्शन बहुत अच्छे से होंगे, ठीक है, स्पीड को थोड़ा कम कर लो, या कभी प्रोडक्शन रेट कम करना है तो क्या करेंगे, स्पीड को कम करना पड़ता है। तो अपने को एक तरीके से किसी मोटर का, किसी मोटर का यानी डीसी मोटर की बात करें तो इसकी स्पीड जो है वो अपने को कंट्रोल अपने हाथ में होना चाहिए कि क्या ऐसा यूज़ कर लें। कंट्रोल पैनल अगर यहाँ पे यूज़ करूँ तो वो कंट्रोल किस तरीके से करूं कि ये स्पीड हो जाए हो जाए, यहाँ से कोई बटन दबाऊंगा स्पीड घट जाएगा, और बटन दबाऊंगा और घट जाएगा, या कोई और बटन दबाऊंगा तो स्पीड बढ़ जाएगा। यानी अपने पास चॉइस हो, मोटर एक रेटेड स्पीड के अलावा भी अपने पास एक एडिशनल चॉइस हो जिससे के जिससे हम क्या कर सकते हैं, मोटर की स्पीड वो बढ़ा भी सकते हैं या घटा भी सकते हैं। समझिए अपने घरों में जो होते हैं वो एसी मोटर है, ठीक है, लेकिन वहाँ पे स्पीड क्या है, फिक्स है, लेकिन अपने चाहे तो उसमें कंट्रोल मैकेनिज्म यूज करके उसके स्पीड को भी घटाया बढ़ाया जा सकता है। लेकिन चूंकि अपने को वहाँ पे काम ही क्या होता है, वहाँ पे बस पानी को टंकी में डालना होता है, एक फिक्स स्पीड पे काम हो जाता है, तो कंट्रोल पैनल नहीं डालते हैं। लेकिन जहाँ भी किसी मशीन है, जैसे कि ये डीसी मोटर है, डीसी मोटर के जैसे ही स्पीड को, को कंट्रोल करना पड़ेगा तो आपके साइज बढ़ेंगे, क्योंकि कंट्रोल पैनल कहीं ना कहीं स्टेब्लिश करना पड़ेगा, इसके कनेक्शंस ला के लाने पड़ेंगे, यहाँ से इस मशीन के वाइंडिंग से कनेक्शंस लाना पड़ेगा, और यहाँ पे जो बटन दबाएंगे कहीं ना कहीं कोई वायर किसी से हटके किसी से जुड़ रहा होगा। ये स्ट्रेटजी होता है जिससे क्या होता है, मोटर के शाफ्ट का स्पीड कभी बढ़ सकता है और कभी घट सकता है। यानी जब भी कंट्रोल स्ट्रेटजी किसी का लगाएंगे उसका साइज तो ऑब्वियसली बढ़ेगा ही बढ़ेगा, इसमें कोई डाउट ही नहीं है। तो ये चीज़ें होती है। तो अब ये कंट्रोल कैसे करें, तो ये मशीन से ही तार निकाले जाते हैं और उसके बाद कनेक्शंस यहाँ होते हैं कि कोई चीज़ किसी से जुड़ गया, कोई हट गया तो फील्ड फ्लक्स घट गया, कभी आर्मेचर करंट घट गया, तो उससे क्या होगा, हमारा आउटपुट रिस्पॉन्स चेंज करता है, है ना। तो यही चीज़ें होती हैं। कभी भी इंडस्ट्री है तो वहाँ पे मशीन में साइज भी बढ़ गया तो कोई बड़ी बात नहीं, क्योंकि लार्ज स्केल पे हर चीज़ होता है, तो कंट्रोल पैनल अपने को जरूरी होता है। तो कंट्रोल क्या होता है, इसी के वायर वाइंडिंग से वायर निकाले जाते हैं, कंट्रोल करते हैं। अब हम पहले देखते हैं कि कंट्रोल जो होता है speed control of DC motor. Obviously generator में स्पीड कंट्रोल करेंगे नहीं, जनरेटर में तो आउटपुट रिस्पांस वोल्टेज होता है, लेकिन मोटर में आउटपुट रिस्पांस क्या होता है, स्पीड। मोटर का आउटपुट रिस्पांस स्पीड होता है, उसको कंट्रोल करना होता है। चलिए यहाँ बात करता हूँ। देखिए हमने जनरेटर मोटर के लिए बात किया था, तो मोटर के लिए यही एक्सप्रेशन आया था हमारा, एन समानुपाती किसके, ई बी बाय फाइव। ये हमेशा क्या है, फील्ड फ्लक्स है, सीरीज का होता है तो ऐसी लिखते हैं, शंट का होता है तो एस एस एच लिखते हैं। अब ये इसी को ई बी को जनरेटर में ऐसे लिख सकते हैं, मोटर में supply voltage minus I R A drop, ठीक है। अगर इसकी बात की जाए, अब देखिए स्पीड किसके समानुपाती हो गया इसका, इसका मतलब मोटर की जो स्पीड है, स्पीड ऑफ मोटर आप कह सकते हो, स्पीड ऑफ मोटर, देखिए किस किस पे कंट्रोल डिपेंड कर रहा है। देखिए तो एक तो सप्लाई वोल्टेज पे, सप्लाई वोल्टेज बढ़ाओगे घटाओगे तो स्पीड बढ़ेगा घटेगा, किस पे निर्भर कर रहा है, एक सब सप्लाई वोल्टेज बढ़ाओगे घटाओगे तो स्पीड घटेगा बढ़ेगा, तो किस पे एक वोल्टेज हो गया। दूसरा देखिए फ्लक्स, फील्ड फ्लक्स घटाओगे बढ़ाओगे तो स्पीड भी घटेगा बढ़ेगा, ठीक है ना, ये बढ़ाओगे तो ये घटेगा, ये घटाओगे तो ये बढ़ेगा। नेक्स्ट है, अब यहाँ का बड़ा इंपॉर्टेंट टर्म होता है, ये देखिए, ये जो होते हैं ना बच्चे बहुत कंफ्यूज करते हैं कि सर यहाँ पे आप आर ये रेजिस्टेंस कंट्रोल ही क्यों लेते हैं। पॉइंट वाइज में लिखता हूं, जैसे कि होता है रेजिस्टेंस कंट्रोल मेथड, कौन कौन सा होता है, रेजिस्टेंस कंट्रोल मेथड, यानी समझिएगा रेजिस्टेंस कंट्रोल मेथड, रेजिस्टेंस कौन सा जी, आर्मेचर का, कौन सा, आर्मेचर का। आर्मेचर का रेजिस्टेंस कहता है कि बढ़ेगा, ध्यान रखिएगा, तो आपका जो है ये वोल्टेज से ओवरऑल चीजें क्या होगा, घटेगा, क्योंकि माइनस में है, घटेगा तो स्पीड क्या होगा, घटेगा। तो हम देखते हैं आर्मेचर रेजिस्टेंस कंट्रोल। अभी एक एक चीज एक्सप्लेन करता हूं, तीन ही चीज को बोला हूं, आर्मेचर करंट को क्यों छोड़ दिया हूं, यहां पे देखिएगा ये एक क्वेश्चन बनता है, अभी मैं डिस्कस करूंगा आर्मेचर करंट को क्यों छोड़ दिया, ठीक है ना। चलिए दूसरी बात करूं तो मैं कहता हूं क्या, field flux control, field flux control method. इसका मतलब क्या है, फ्लक्स को कंट्रोल करके आप क्या कर सकते हो, स्पीड को कंट्रोल कर सकते हो, है ना। नेक्स्ट एक और मेथड हम यहां से लाएंगे, third one point, voltage, supply voltage कम दीजिए स्पीड घट जाएगा। कई बार अपने घरों में देखिए, एसी की कंडीशन में भी होता है, आपके घरों में अगर कई बार वोल्टेज डीप होता है ना, मोटर देखिएगा उसकी स्पीड कम हो गई है ना, और मोटर जैसे वोल्टेज आता है मोटर की स्पीड बढ़ जाती है। वो तो स्पीड वोल्टेज पे तो एकदम डिपेंड करना ही करना, चाहे एसी मोटर हो या डीसी मोटर हो। तो नेक्स्ट है voltage control method, voltage control method. यानी अब क्या क्या चीज हुआ यहाँ, यहाँ पे तीन डेवलपमेंट देखने को मिला। सप्लाई वोल्टेज जो मोटर को देंगे उसको कम कर दो तो स्पीड घट सकता है। फील्ड फ्लक्स यानी अब इसके अंदर जो वाइंडिंग सब होगा उसको कम कर दिया जाए, फील्ड फ्लक्स को कम कर दिया जाए तो इसका स्पीड घटेगा। आर्मेचर रेजिस्टेंस कंट्रोल, आर्मेचर के रेजिस्टेंस को कंट्रोल किया जाए तो उसका घट स्पीड घटेगा बढ़ेगा। ये तीन अचीवमेंट है। हाँ, अब कहोगे कि सर इसको किए बढ़ाए तो स्पीड आप बोल रहे हो कि टोटल वोल्टेज से घटा तो स्पीड घटेगा, तो आर्मेचर करंट को क्यों नहीं ले रहे? ये भी घटेगा बढ़ेगा तो ये वोल्टेज घटेगा बढ़ेगा तो स्पीड भी घटेगा बढ़ेगा। समझिएगा क्यों नहीं लिया जाता है, समझिएगा बारीकी से, बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है, बच्चे कंफ्यूज करते हैं। अगर पढ़ा दिया जाता है तो पढ़ तो लेते हैं बेशक, पर उसके दिमाग में कहीं ना कहीं अटकता है कि ऐसा क्या बात है कि सबको लिया करंट को छोड़ दिया, ठीक है ना, समझिएगा। देखिए करंट अमूमन जो होता है armature current no load condition में एक एम्पियर जाता है, एक एम्पियर दो एम्पियर है ना, यही तो कम अमाउंट का होता है। लेकिन armature current full load condition में हो सकता है कितना जा रहा हो, दस एम्पियर जा रहा हो, कितना जा रहा हो, दस एम्पियर, पंद्रह एम्पियर, बीस एम्पियर भी नो लोड में कम से कम करंट जाता है आर्मेचर से, और फुल लोड में ज़्यादा से ज़्यादा। आर्मेचर समझ रहे हो कि नहीं, कहीं भूल गए? ये देखिए ये आर्मेचर रेजिस्टेंस है, ये हमारा क्या है, मोटर है, और ये है मान लो शंट वाइंडिंग का ले लिया मैं, अगर शंट वाइंडिंग का मोटर होगा तो ऐसा यहाँ से जाने वाला करंट सप्लाई वोल्टेज ये जो वीएस है, ये करंट किस पे डिपेंड करता है, मोटर के लोड पे। अगर मोटर पे हैवी लोड होगा तो आर्मेचर करंट बहुत ज़्यादा होगा, लाइट लोड होगा तो आर्मेचर करंट कम होगा। जैसे ट्रांसफार्मर होता है, फुल लोड पे बहुत ज़्यादा प्राइमरी साइड से करंट खींचता है, नो लोड पे तीन से पाँच परसेंट खींचता है। क्लियर ना? तो यहाँ तक आई होप कि कोई दिक्कत नहीं हुआ, नहीं दिख रहा है आप लोगों को, है ना? ओहो एक सेकेंड, आप लोगों को विजुअलाइजेशन में प्रॉब्लम है, देखिए, है ना। आई होप कि आप लोगों को अब दिख रहा है, आई होप अब दिख रहा है, है ना। यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं। यानी क्या हुआ, सप्लाई से करंट आपका क्या है आ रहा है कभी, यानी ये डिपेंड करता है लोड पे, साठ पे जितना लोड हैवी बेल्ट लगाएंगे उतना ही करंट खींचेगा। अब समझिए दो कंडीशन लगाए, एक हम लिए नो लोड पे बहुत कम करंट लेता है, फुल लोड पे बहुत ज़्यादा लेता है। अब समझिए आर्मेचर रेजिस्टेंस की समझिएगा, आर्मेचर रेजिस्टेंस हमेशा तो कांस्टेंट होता है, आर्मेचर रेजिस्टेंस वाइंडिंग का रेजिस्टेंस तो हमेशा कांस्टेंट होगा ना। इस वाइंडिंग में आपने जितना कर दिया, जिसका मान हमने हमेशा क्या बोला, आर्मेचर रेजिस्टेंस कितना होता है, zero point one, zero point two, zero point three, maximum one, अगर बात की जाए तो मैक्सिमम वन। अब समझिएगा आर्मेचर रेजिस्टेंस में अगर 0.5 ओम भी लेके चलूं, आर्मेचर रेजिस्टेंस क्या होगा, 0.5 ओम ओम भी लेके चलूं, और यहाँ कंडीशन है फुल लोड में भी आर्मेचर रेजिस्टेंस तो कोई चेंज करेगा नहीं, समझिएगा ये भी 5 ओम लेके चलूं, है ना। अब मैं यहाँ देखता हूँ नो लोड और फुल लोड में, नो लोड कंडीशन में देखिएगा इसका करंट इतना है, वोल्टेज इतना है, तो वोल्टेज कितना हो गया ड्रॉप यहाँ पे I R A drop 0.5 volt, और फुल लोड कंडीशन में वोल्टेज ड्रॉप कितना हुआ जीरो फाइव वोल्ट, कितना दिखा रहा है दोनों गुना करने पे 5 वोल्ट। इसका मतलब है करंट चाहे कम बढ़े या ज़्यादा बढ़े, करंट देखो लोडेड कंडीशन में ज़्यादा भी हो जाए तो वोल्टेज में ज़्यादा चेंज देखने को नहीं मिलता है। समझिएगा अब क्यों मैं बता रहा हूँ वोल्टेज में ज़्यादा चेंज देखने को नहीं मिलता है। अब देखिए मान लीजिए armature resistance no load, armature current जो है नो लोड में अब एक एम्पियर ले रहा हूँ, अब फिर से आर्मेचर जो है करंट फुल लोड में ले रहा हूँ दस एम्पियर, ठीक है। लेकिन अब बोला गया कि आर्मेचर अगर बढ़ेगा घटेगा तो स्पीड बढ़ना घटना बहुत मैटर करता है। देखिए नो लोड कंडीशन में अगर बात की जाए ना, आर्मेचर का रेजिस्टेंस नो लोड कंडीशन में तो हमने बोला जीरो पॉइंट फाइव ओम है। लेकिन जब आर्मेचर रेजिस्टेंस कंट्रोल किया जाए, अगर रेजिस्टेंस इसमें जोड़ दिया जाए, तब समझिए अगर आपने रेजिस्टेंस जोड़ दिया, हो सकता है कि आपने दस ही ओम जोड़ा, अभी दस ही जोड़ा, पहले तो इसका जो आर्मेचर वाइंडिंग का कुछ रेजिस्टेंस था वो कितना था जीरो पॉइंट फाइव, लेकिन जब आपने इसमें जोड़ दोगे तो रेजिस्टेंस कितना हो जाएगा, मान लीजिए दस से अब अभी दिए, हो सकता है आप बढ़ा देंगे सौ भी कर सकते हैं, पर दस ही का मैं अभी डाटा ले रहा हूं। तो देखिए कितना चेंजेस देखने को मिलता है। ये तो जीरो पॉइंट फाइव वोल्ट है, लेकिन जब एडिशनल जोड़ा गया, जब एडिशनल रेजिस्टेंस कंट्रोल में जब जोड़ा जाता है तो वोल्टेज में चेंज देखिए कितना होता है, हंड्रेड वोल्ट। कितना वोल्टेज में चेंज देखने को मिला, हंड्रेड वोल्ट। इसका मतलब करंट अगर ज़्यादा no load to full load में वेरी भी करता है, करंट अगर ध्यान से बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट बता रहा हूं, अगर current no load to full load change में, no load to full load condition में अगर बढ़ता भी है और आर्मेचर रेजिस्टेंस कांस्टेंट रहता है तो वोल्टेज में ज़्यादा चेंज देखने को नहीं मिलता है, ठीक है। लेकिन अग, तो इसका मतलब वोल्टेज में ज़्यादा चेंज देखने को नहीं मिल रहा है, तो इससे वोल्टेज अगर ज़्यादा नहीं बढ़ रहा तो इस वोल्टेज को इफेक्ट कम करेगा, इसको कम इफेक्ट पड़ेगा तो स्पीड कंट्रोल नहीं हो पाएगा। क्या होगा, स्पीड कंट्रोल नहीं हो पाएगा। लेकिन अगर no load to full load current वही रहा और नो लोड कंडीशन में आर्मेचर का रेजिस्टेंस यही है, अब फुल लोड में हमने क्या किया, मतलब कि और जैसे ही मशीन चल रहा है हमने इसमें रेजिस्टेंस क्या किया, एडिशनल जब जोड़ दिया, उस कंडीशन को देखेंगे तब क्या होगा, वोल्टेज देखिए सिर्फ दस ओम लिया हूं तो कितना है एक सौ वोल्ट, और हंड्रेड ओम लगा दिया इसमें एक्सटर्नल, अलग से मैंने एक्सटर्नल क्या किया, इस तार में एक्सटर्नल हंड्रेड ओम लगा दिया तो वोल्टेज कितना हो गया जी, एक हज़ार वोल्ट। अब बताइए ये और ये वोल्टेज में कितने का चेंज दिखा, बहुत ज़्यादा का। यानी अगर ये इफेक्टिव है, समझिएगा, अगर ये दोनों ये वाला वोल्टेज की बात करें, अगर ये इतना से घटेगा, यानी एक हज़ार वोल्ट अगर इस वोल्टेज से घटेगा तो बताइए इसकी स्थिति गड़बड़ाएगा कि नहीं, यानी ये कंट्रोल तब किया जा सकता है। लेकिन बहुत कम चेंज में इसकी स्पीड की चेंज की कोई गारंटी नहीं होगा, स्लाइटली चेंज हो सकता है पर बढ़िया तरीके से कंट्रोल नहीं कर सकते। इसीलिए आर्मेचर करंट कंट्रोल मेथड मतलब स्पीड कंट्रोल मेथड में आर्मेचर करंट कभी शामिल नहीं होता। कौन कौन से कंट्रोल होते हैं, रेजिस्टेंस को कंट्रोल करने से स्पीड कंट्रोल होगा, सप्लाई वोल्टेज को कंट्रोल करने से स्पीड कंट्रोल होगा, और फील्ड के फ्लक्स को कंट्रोल करने से हमारा स्पीड कंट्रोल होगा। क्लियर ना? ये तीन मेथड है, बहुत बच्चों को कंफ्यूज होता है ये कॉन्सेप्ट है ना, तो आप लोगों को ये चीज़ बढ़िया से पता चल गया होगा। अब यही तीन मेथड इसलिए पढ़ा जाता है, कभी भी आर्मेचर करंट कंट्रोल मेथड नहीं होते हैं, वो लोड के अकॉर्डिंग ऑटोमेटिक वेरी करता है, ठीक है ना। तो ये तीन इंपॉर्टेंट मेथड है जिसको हम अभी डिस्कस कर रहे हैं। ओके, तो यहाँ पे देखिए फ्लक्स कंट्रोल मैं पहला लेता हूँ, सेकेंड लिखा था वहाँ पे, लेकिन मैं फ्लक्स कंट्रोल पहला लेता हूँ। तो स्पीड समानुपाती इसका है। अब देखिएगा फ्लक्स कंट्रोल लेता हूं, पहला मैं एग्जांपल के तौर पे लेट्स की हमने लिया शंट मोटर, सीरीज भी लेंगे, पहले शंट को देखते हैं एक बार। शंट में हमने बोला क्या, इसके फ्लक्स को कंट्रोल करना है, तो फ्लक्स तो यहाँ पे है, अब इसको कंट्रोल किया जाए तो क्या होगा, आउटपुट रिस्पॉन्स चेंज होगा। अब समझिएगा यहाँ पे बारीकी से, अगर मान लो हमने चेंज नहीं किया, अब अगर हमने मोटर को अभी चेंज नहीं किया तो यहाँ क्या दिया जाएगा, देखिए सप्लाई वोल्टेज होगा, एकदम बारीकी से समझिएगा बड़ा। देखिए एक चीज और मैं बता दूं, ये याद नहीं करना कुछ भी, बस आपको देखना है कि सप्लाई वोल्टेज अगर फील्ड को कंट्रोल कर दिया जाए, फील्ड को कंट्रोल कर दिया जाए तो स्पीड घटता है कि बढ़ता है, इस रिजल्ट को खाली ध्यान में रखना है। जितने अभी एक्सप्रेशन बनेंगे किसी को याद नहीं रखना। बहुत बच्चा क्या करता है, एकदम याद करने के लिए बैठ जाता है एकदम कि ये, ये V equal to Y R equal to this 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 करने के लिए बैठा रहता है। ये करना ही नहीं है, बस ये देखना है कि अगर फील्ड फ्लक्स घट रहा है रेजिस्टेंस देने से तो स्पीड में क्या चेंज आ रहा है। क्वेश्चंस वैसे ही पूछता है कि अगर किसी डीसी शंट मोटर की स्पीड यानी लोड को बढ़ा दिया जाए या फील्ड फ्लक्स को कम कर दिया जाए तो स्पीड क्या करेगा, है ना। तो ये सब चीजें होती है क्वेश्चंस, तो आपको लॉजिकली उस रिजल्ट पे देखना है, न्यूमेरिकली क्या हो रहा है नहीं मतलब है, एक बार समझ लेना है कि एक्चुअली होता किस तरीके से है, वो तो मैथ्स के थ्रू ही बताएंगे ना कि किस तरीके से हो रहा है, लेकिन आपको समझना है चीजों के कि फाइनल रिजल्ट जो कंक्लूजन होते हैं वो इंपॉर्टेंट होता है हमारे लिए, ठीक है ना। चलिए शंट मोटर की बात की गई है, अगर हमने कोई कंट्रोल नहीं किया है तो बताइए सप्लाई वोल्टेज, इसके अक्रॉस वोल्टेज हमेशा कांस्टेंट, इसके अक्रॉस वोल्टेज हमेशा कांस्टेंट, तो बताइए फ्लक्स कंट्रोल में फ्लक्स कौन सा कंट्रोल करेंगे, फील्ड का ना जी, आर्मेचर का फ्लक्स को थोड़ी कंट्रोल करेंगे, क्लियर ना, हमेशा फील्ड के फ्लक्स को कंट्रोल करेंगे। तो बताइए जब कोई कंट्रोल मेथड अभी हमने नहीं लगाया है, ये नॉर्मल मशीन है, तो बताइए शंट का करंट क्या होगा, तो हम बोलेंगे जो सप्लाई वोल्टेज है, जो सप्लाई वोल्टेज अगर वीएस नाम दिया तो उसको शंट का रेजिस्टेंस से भागा दे दीजिए, आर एस एस से क्या कर दीजिए, भागा दे दीजिए, तो ये होगा शंट करंट, है ना। अब बताइए वोल्टेज सप्लाई जो देंगे, अगर 220 दे रहे हैं, 210 दे रहे हैं या 200 वोल्ट दे रहे हैं डीसी मोटर को, सप्लाई वोल्टेज वेरी तो नहीं करेंगे, कांस्टेंट रखेंगे। ये हमेशा क्या होता है, कांस्टेंट। आपके घर में आप कोई भी मोटर को सप्लाई देते हो तो कांस्टेंट होता है 220 एसी। यहाँ ये वाइंडिंग जो फील्ड वाइंडिंग एक बार जो कर दिया गया उसका रेजिस्टेंस हमेशा फिक्स होगा कि नहीं। यहाँ पे देखिए मैं दिखा रहा हूँ आपको, ये देखिए ये मोटर की जो वाइंडिंग है एक बार जो वाइंडिंग हमने कर दिया तो इसका रेजिस्टेंस क्या होगा, हमेशा फिक्स होगा। क्या होगा इसका रेजिस्टेंस, हमेशा फिक्स्ड यानी कांस्टेंट। तो बताइए I S H भी बेचारा क्या हो गया, कांस्टेंट। I S H भी क्या हो गया, कांस्टेंट हो गया। अगर किसी मशीन में जाने वाला, इस वाइंडिंग में जाने वाला करंट कांस्टेंट, तो बताइए फ्लक्स नहीं हो गया कांस्टेंट, फाई एस एच भी क्या हो जाएगा, ये समानुपाती क्या होता है I S H. ये अगर कांस्टेंट है बेचारा तो हमारा फ्लक्स भी क्या हो जाएगा, कांस्टेंट। तो फ्लक्स अगर कांस्टेंट है तो आपका स्पीड, आपका स्पीड यहां समझिएगा, इसका मतलब इस मोटर की स्पीड क्या होता है, कांस्टेंट। शंट जनरेटर में इसकी स्पीड अगर वोल्टेज कांस्टेंट है, फील्ड कांस्टेंट है, है ना, और no load to full load में मान लीजिए करंट ज़्यादा खींचेगा, करंट क्या होगा ज़्यादा खींचेगा, लेकिन इसका फर्क ज़्यादा नहीं पड़ता, तो वोल्टेज क्या होता है ऑलमोस्ट कांस्टेंट। थोड़ा सा अगर इसका वैल्यू को बढ़ेगा भी आर्मेचर करंट तो वोल्टेज से थोड़ा कम, देखिए आर्मेचर करंट थोड़ा बढ़ेगा भी लोडेड कंडीशन में तो ये वैल्यू थोड़ा सा बढ़ जाएगा। मान लो एक, एक वोल्ट, एक एम्पियर इंटू जीरो पॉइंट फाइव, अब मान लो दस ampere into zero point five loaded condition में, तो थोड़ा वोल्टेज डिप करेगा तो स्पीड थोड़ा सा डिक्रीज करता है। वो तो हमने करेक्टरिस्टिक भी देखा डीसी शंट मोटर का, है ना। तो यहाँ पे कांस्टेंट है तो कोई चेंज नहीं, मशीन अपने रेटेड स्पीड पे क्या करेगा, रोटेट करेगा। ऐसे कंडीशन में जो मोटर होगा, motor runs at rated speed. किस स्पीड पे, रेटेड स्पीड, क्योंकि अभी आपने कोई टेक्नोलॉजी लगाई नहीं तो ये अपने रेटेड स्पीड पे रोटेट कर रहा होगा। मान लो एन रेटेड, वो स्पीड क्या है, एन रेटेड नाम दिया। मान लो लेट्स एग्जांपल कि वो आरपीएम मैंने माना कि 1200 आरपीएम, कितना, एकदम समझिएगा कितना मैंने मान लिया कि हो सकता है लेट्स से एग्जांपल के तौर के वो स्पीड कितनी है 1200 आरपीएम, ठीक है ना। हमने ये एग्जांपल लिया कब, जब कोई कंट्रोल नहीं किया। तो अब मैं देखना चाहता हूं कि कंट्रोल से क्या फर्क पड़ता है, ठीक है ना। यहाँ मैं देखना चाहूंगा अगर कंट्रोल करूंगा तो क्या फर्क पड़ेगा। यहाँ पे हमको एक चीज निकाल निकला, रिजल्ट लिख देता हूँ, एन रेटेड क्या है, लगभग हमने लिखा 1200 आरपीएम, एक एग्जाम्पल सेट किया, ठीक है ना, जिसको एन रेटेड माना हो। अब चलिए फ्लक्स कंट्रोल देखते हैं क्या होता है फ्लक्स कंट्रोल, समझिएगा। अगर मैं फ्लक्स कंट्रोल की बात करूं तो इसका मतलब क्या होगा, यहां पे रेजिस्टेंस लगाना पड़ेगा। देखिए क्या होगा, इस मोटर में रेजिस्टेंस लगाना पड़ेगा यहां पर, तभी ना जी रेजिस्टेंस आप लगाओगे। कैसा रेजिस्टेंस, वेरिएबल रेजिस्टेंस। कैसा लगाओगे समझिएगा। अभी बच्चों को कितना कंफ्यूजन रहता है, मैं एक एक चीज क्लियर कर देता हूं। यही तो है एक्सपीरियंस इतने सालों के पढ़ाने का।
कि कहाँ कहाँ आपको कंफ्यूजन होता है। अब यहाँ पे एक आर एक्सटर्नल आपने लगाया, क्या आर एक्सटर्नल। अब रेजिस्टेंस घटाओगे बढ़ाओगे, वोल्टेज कांस्टेंट है तो करंट घटेगा बढ़ेगा, तो फ्लक्स घटेगा बढ़ेगा। अब किसी बच्चे को दिमाग में आता है, जब ये मोटर ऑलरेडी, ये देखिएगा ये मोटर ऑलरेडी डिजाइन हो चुका है, तो अब इसमें कहाँ पे रेजिस्टेंस जाके जोड़ेंगे? सबसे बड़ा बच्चे को कंफ्यूजन यहीं पे आता है। तो देखिए क्या करते हैं, स्पीड को जब कंट्रोल करना होता है तो क्या करते हैं ऐसे कंडीशन में, एक मोटर रहता है वो स्टेबल, लेकिन उसके दो तार निकाल के हम बाहर ले आते हैं, है ना। जैसे ये वाइंडिंग है, देखो ना कई वहां पे भी इसमें भी तार निकले हुए हैं, यहाँ तो फील्डे का ऊपर टैपिंग कर दिया गया, यहाँ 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 सप्लाई अगर ऐसे कनेक्ट होगा कम वाइंडिंग से तो कम फ्लक्स प्रोड्यूस होगा, तो स्पीड घटेगा बढ़ा। यहाँ तो दूसरा ही टेक्नोलॉजी है, खुद मैं मिक्सी का उठा के लाया हूँ, ठीक है ना। तो ये सब चीज़ें हैं, एक एक चीज़ को बारीकी से समझना। ये मिक्सी का है, मिक्सी में आप देखते हो प्लग को रोटेट करते हो तो अलग अलग स्पीड निकलता है, क्यों? क्योंकि वो फील्डे के कनेक्शंस को चेंज करता है। एक बार घुमाया तो किसी और पॉइंट से कनेक्ट हुआ, फिर दूसरे बार घुमाए तो किसी और पॉइंट से कनेक्ट हुआ, अब फ्लक्स चेंज हुआ तो स्पीड ऑटोमेटिकली चेंज होगा। तो यही कंडीशन होते हैं इनमें। चलिए हम बात करते हैं एक बार, समझिएगा बारीकी से। अब कोई समझना नहीं चाहता कि सर यहाँ पे मोटर के अंदर घुस के कैसे होगा। तो देखिए बच्चा, एक्चुअली होता क्या है, ये मोटर है आपका, मोटर है और ये शाफ्ट पे आपको आउटपुट दे रहा था। शाफ्ट पे क्या दे रहा था आपको, आउटपुट, रोटेशन दे रहा था। अब अगर कंट्रोल करना है तो हमने बोला मोटर का साइज बढ़ेगा, इसका मतलब जो वाइंडिंग फील्ड का वाइंडिंग होगा उसके तार को निकाल लिया गया होगा यहाँ से, ये फील्ड वाइंडिंग जो रहा होगा उसके दो तार को निकाल लिया गया यहाँ पे। मान लो स्पीड नहीं कंट्रोल करना है तो यहाँ जो स्विच का मैकेनिज्म कुछ ऐसा होगा कि ये दोनों आपस में टच होंगे, तो आपका नॉर्मल कंडीशन पे चल रहा है जब कोई एक्सटर्नल नहीं लगा है। अब यहाँ पे क्या करते हैं, हम कुछ रेजिस्टेंस का अरेंजमेंट करके रख देते हैं। क्या करते हैं, बाहर में एक कंट्रोल पैनल लगाते हैं। कंट्रोल पैनल समझिएगा, यहाँ पे कंट्रोल पैनल हमने लगा दिया। अब कंट्रोल पैनल में हम क्या करते हैं, रेजिस्टेंस लगा के रखते हैं। क्या कर रहे हैं, रेजिस्टेंस। ये देखिए, अब हम क्या करेंगे, अब यहाँ से अगर स्पीड को चेंज करना है ना तो अपन हैंडल या कुछ आगे पीछे करेंगे या कुछ स्विच आगे पीछे करेंगे, जिससे क्या हो जाए, इस वायर का कनेक्शन कुछ रेजिस्टेंस के साथ हो जाए। क्या हो जाए, कुछ रेजिस्टेंस के साथ हो जाए। और देखिए अब ये रेजिस्टेंस के साथ हो गया और ये रेजिस्टेंस ऐसा हो गया वेरिएबल। अब यहाँ पे इस रेजिस्टेंस का मान चेंज कर सकते हैं। मान लीजिए रियोस्टेट ले आया, आप उस रेजिस्टेंस का मान क्या करते हैं, चेंज करते हैं। यहाँ से मोटर बेचारा यहाँ बैठा हुआ है, आप यहाँ हैंडल से कर रहे हैं, तो ये रेजिस्टेंस नहीं चेंज हुआ क्या, बताइए होगा कि नहीं। आप यहाँ कंट्रोल, क्योंकि मोटर अपना बैठा हुआ है उसका सब कुछ था, बस दो तार निकाले था, टैपिंग करके हमने क्या किया, तार निकाल लिया। कहाँ, इस वाइंडिंग, इसको इसके वाइंडिंग में नहीं टैप किया, उससे पहले दो तार निकाल लिया, एक पॉइंट यहाँ से एक यहाँ से, उसी के बीच यहाँ लगा दिया। देखिए ये आर्मेचर वाला तो चल ही रहा होगा, ये मोटर का सब कुछ चल ही रहा होगा, दो तार हमने निकाल लिया। अब यहाँ हैंडल का मैकेनिज्म अगर करूंगा मैं तो उससे रेजिस्टेंस चेंज होगा कि नहीं जी।
अब बताइए रेजिस्टेंस चेंज होने की बात क्या होगी, समझिएगा। हम एडिशनल रेजिस्टेंस जोड़ ही सकते हैं, कभी एडिशनल घटा सकते हैं क्या? कभी नहीं। समझिएगा, लॉजिक समझिएगा एक एक चीज। इसमें जो मैं इस कंट्रोल कर सकता हूं, या तो नहीं था कंट्रोल मैकेनिज्म तो कम से कम रेजिस्टेंस कितना था, आरएसएच। मिनिमम जो रेजिस्टेंस था क्या होता, वो आरएसएच। अब जो आप कुछ भी करोगे कंट्रोल करने के लिए तो उस आरएसएच में जुड़ेगा ही, कभी घट तो नहीं सकता। क्लियर, जुड़ेगा ही, कभी घट नहीं सकता। यहां से हम कुछ भी करेंगे तो क्या करेंगे, बहुत करेंगे तो शॉर्ट कर देंगे, शॉर्ट करेंगे तो इसका आरएसएच बचा होगा, और नहीं इसमें कुछ रेजिस्टेंस जोड़ेंगे तो इसका मतलब इसके फील्ड में, इसके शंट के फील्ड में आपने एक्सटर्नल क्या किया, रेजिस्टेंस ही तो ऐड किया। तो देखिए इसका रिजल्ट क्या होता है। चलिए, आई होप कोई कंफ्यूजन नहीं रहा होगा, आप लोग अच्छे समझ चुके होंगे। अब देखिए मोटर कहीं चल रहा है प्लांट में, आपको प्लांट की स्पीड कम करना है, उसका तार खींच कर लाइए यहाँ पे, एक किलोमीटर दूर, आधा किलोमीटर दूर भी इंडस्ट्री चल रहा है, सेटअप चल रहा है, तो वहां पे स्पीड में है और यहाँ पे हम बैठे हुए कंट्रोल पैनल के साथ। अपन उसका तरीका अब हैंडल इसका चेंज करने का, रेजिस्टेंस चेंज करने का हो सकता है बाय हैंड करिए, बाय पीसी कीजिए, बाय स्विच कीजिए, जो भी करना है कीजिए, है ना, उसके रेंज में तो आपके साथ होता है। तो ये सब टेक्निक होता है, यही सब तो है कंट्रोल सिस्टम। कंट्रोल सिस्टम क्या है, आप प्रॉपरली उसको समझेंगे ना तो बहुत इंप्रूव कर जाएगा। कंट्रोल सिस्टम होते क्या है, कंट्रोल सिस्टम एकदम आसान हो जाएगा अगर आप रिलेट करेंगे इंडस्ट्री से कंट्रोल सिस्टम को, तो है ना। चलिए, अगर अब मैं बात करूं कि अब हमको पढ़ना तो क्या था, field flux control, flux control method, यानी फ्लक्स को कैसे कंट्रोल किया जाए, तो हमने एडिशनल रेजिस्टेंस ऐड करना था। यानी अब टोटल अगर बात की जाए स्पीड की, समझिएगा स्पीड की, तो हम तो जानते हैं स्पीड किस पे निर्भर कर रहा है जी, V minus I A R, ये दोनों में कोई चेंज नहीं है। और ये क्या है, फाई शंट, फाई शंट। अभी के लिए क्या यूज होगा फील्ड फ्लक्स के जगह पे शंट, क्योंकि शंट मोटर लिया हूं। अब समझिएगा आर जो रेजिस्टेंस है टोटल कितना हो गया जी, यहाँ का रेजिस्टेंस की बात की जाए तो हमने देखा क्या, इसकी शंट का रे, कर, कर, ये देखिए शंट का करंट की बात की जाए तो हम कहेंगे सप्लाई वोल्टेज, सप्लाई वोल्टेज वागा, इसमें रेजिस्टेंस कितना से होगा जी, अब आर एस एस तो पहले से था, आर एक्सटर्नल हो जाएगा, आर एक्सटर्नल इसमें क्या हो जाएगा, ऐड होगा कि नहीं बताइए। जब आप कंट्रोल करना चाहेंगे तो ये जुड़ेगा ही, ये जुड़ेगा ही, एक पूरा जीरो तो नहीं हो सकता रेजिस्टेंस, क्योंकि कम से कम उसके अंदर ये शंट रेजिस्टेंस तो रहेगा ही हमेशा, क्लियर ना, ये रहेगा। अब देखिए अगर इस रेजिस्टेंस को बढ़ाऊंगा, समझिएगा कॉन्सेप्ट, अगर इस रेजिस्टेंस को बढ़ाऊंगा तो क्या होगा, शंट का करंट घटेगा। यानी इसमें इस परिपथ में अगर एडिशनल, चूंकि वोल्टेज तो कांस्टेंट है पैरेलल में, अगर एडिशनल रेजिस्टेंस अगर हमने जोड़ा है तो उसका करंट क्या करेगा, घटेगा। कभी भी देखिएगा इसका रेजिस्टेंस क्या हुआ, या तो जीरो होगा, जीरो रहेगा तो अपना रेटेड स्पीड पे चलाएगा, नो कंट्रोल। लेकिन अगर आपने इसको जोड़ा है तो शंट करंट घटेगा। अगर शंट करंट घटेगा तो बताइए कौन घटेगा जी? शंट फ्लक्स घटेगा। क्या करेगा? अगर ये घटा, शंट करंट घटा तो शंट फ्लक्स भी घटेगा। अगर शंट फ्लक्स घटा, लॉजिक देखिए यहां से, अगर शंट फ्लक्स घटा तो स्पीड मोटर का क्या करेगा? बढ़ेगा। स्पीड मोटर का क्या करेगा? बढ़ेगा। यानी स्पीड जो है मोटर का वो राइज करेगा। स्पीड क्या हुआ मोटर का? राइज करेगा। अब देखिए रेजिस्टेंस आप बढ़ाएंगे तो स्पीड क्या हुआ? बढ़ेगा। यानी यहाँ जो हम मैकेनिज्म लाए थे कंट्रोल का, उसमें रेजिस्टेंस हम रियोस्टेट से धीरे धीरे रेजिस्टेंस बढ़ाते जाएंगे तो वहाँ इंडस्ट्री चाहे जहाँ भी सेटअप होगा उसकी स्पीड क्या होगा? बढ़ेगा। और एक लिमिट से जाता, धीरे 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 उसके रेजिस्टेंस घटाएंगे तो स्पीड घटेगा। लेकिन क्या रेटेड स्पीड से घटेगा? नहीं। अगर पहले इस सिर्फ इतना ही था तो इतना पर रेजिस्टेंस हमने कितना माना था वहाँ जी? 1200 आरपीएम। तो ऐसे कंडीशन में इसकी स्पीड जो होगी इस मशीन की हमेशा ग्रेटर देन किससे होगी? एन रेटेड से। एन रेटेड मतलब जब आपने कोई कंट्रोल स्ट्रेटजी नहीं अपनाया था तो उसके स्पीड से ज़्यादा ही हो सकता, उससे कम नहीं हो सकता। क्यों? क्योंकि रेजिस्टेंस कितना भी बढ़ाएंगे तो स्पीड आपका बढ़ा, ठीक है, लेकिन कितना भी करेंगे तो इसी को जीरो करेंगे, ये तो जीरो नहीं होगा। तो कम से कम स्पीड कहाँ सकता है? रेटेड स्पीड तक। कम से कम स्पीड कहाँ सकता है? रेटेड स्पीड तक। नहीं तो थोड़ा भी रेजिस्टेंस अगर लगा रहा तो रेटेड स्पीड से ज़्यादा ही होगा। इसका मतलब रेटेड स्पीड अगर बारह सौ बारह सौ आरपीएम है तो नया स्पीड जो मोटर का होगा एन न्यू, वो कभी भी 1200 से कम नहीं होगा, वो 1200 से ज़्यादा ही होगा। एग्जाम्पल लेट्स लेता हूँ, 1500 आरपीएम कर सकते हो, 1200 आरपीएम कर सकते हो, बारह सौ पचास आरपीएम कर सकते हो, तेरह सौ आरपीएम कर सकते हो, 1200 से नीचे तो कभी नहीं ला सकते। यही कंक्लूजन इंपॉर्टेंट होता है। आपसे पूछा जाता है कि अगर शंट फील्ड फ्लक्स में रेजिस्टेंस ऐड किया जाए तो स्पीड क्या होगा? स्पीड हमेशा बढ़ेगा। क्वेश्चन पूछता है अगर शंट फील्ड को कंट्रोल किया जाए, शंट फील्ड फ्लक्स को कंट्रोल किया जाए तो स्पीड जो होता है वो रेटेड स्पीड ही अचीव किया जाएगा, या रेटेड स्पीड से ऊपर या उससे कम भी। हमेशा रेटेड स्पीड से जो पहले बिना कंट्रोल किया हुआ था स्पीड से उससे ज़्यादा ही अचीव कर सकते हैं, उससे कम अचीव नहीं कर सकते, क्योंकि वो रेजिस्टेंस हमेशा विद्यमान है। आप एडिशनल रेजिस्टेंस जोड़ ही सकते हो या जीरो कर सकते हो, उससे नीचे नहीं कर सकते। तो क्लियर अचीवमेंट इसका क्या मिला? जो नई रेजिस्टेंस, नया स्पीड जो होगा वो हमेशा ग्रेटेड किससे होगा? रेटेड स्पीड। पुराना बिना फ्लक्स कंट्रोल किए उसके स्पीड से यह स्पीड हमेशा क्या होगा? ग्रेटर होगा। यही इसका फाइनल कंक्लूजन है।
क्लियर ना? तो ये इस तरीके से कंट्रोल होता है। I hope यहाँ पे कोई दिक्कत नहीं रहा होगा, क्योंकि एक को एलिब्रेट मैंने बढ़िया से कर दिया, बढ़िया से समझा दिया, तो आगे की चीज़ों को अगर मैं करूँगा तो आसानी से आपको समझ आ जाएगा, ठीक है ना। तो ये हमारा फाइनल कंक्लूजन हुआ। तो अगर आप बोलोगे सर सीरीज शंट का देखे तो सीरीज का भी देख लेते हैं, तो एक बार देख लेते हैं उसका भी, है ना। लेकिन सबको उतना ज़्यादा देखने की जरूरत नहीं है, डीप में तो हम लोग बहुत ज़्यादा गेट ईएस में पढ़ते हैं, वहाँ पे जाके करना होता है। आप लोगों को बस एक कंक्लूजन एंड पता करना होता है, याद रहे कोई इस चीज़ को याद करने के लिए नहीं बैठेगा, बस एक दो फॉर्मूला है, उसमें आगे पीछे कौन घट रहा बढ़ रहा वो ट्रिक से अपनाइए और फटाफट चीज़ें लेके आइए। रटने की चीज़ें नहीं है, कंक्लूजन दिमाग में होनी चाहिए कि इस मोटर की स्पीड घटेगा तो स्पीड क्या होगा, दर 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 करते करते प्रैक्टिस से हो जाता है ये सब चीज़, ठीक है ना। तो चलिए हम देखते हैं सीरीज मोटर में लेते हैं फ्लक्स कंट्रोल कैसे होगा। ओके, अब मैं चलता हूँ, फ्लक्स कंट्रोल ही मेथड है हमारा, पर इसमें मैं ले रहा हूँ अब दूसरा सीरीज मोटर। शंट मोटर हमने लेके देख लिया, उसमें हमने अचीव किया कि हमारा जो रेटेड स्पीड से होगा नया स्पीड वो हमेशा क्या था, ज़्यादा ही होता था, एक वो अचीवमेंट था। अब यहाँ पे देखिए क्या है, अब यहाँ बोला है सीरीज मोटर के अंदर कि अगर आप यहाँ पे स्पीड कंट्रोल करना चाहते हैं तो पहले स्पीड का डिफिनेशन, ये फॉर्मूला लिखिए, ये था V minus I A R A by phi S H. Sorry इस बार एस एच हो जाएगा क्या, नहीं, सीरीज मोटर है तो कौन सा शंट सीरीज फ्लक्स होगा, ठीक है ना, कौन सा फ्लक्स होगा, सीरीज फ्लक्स। अब यहाँ से देखिए ये इसका जो है यहाँ पर समझिएगा, ये इसका सीरीज रेजिस्टेंस है, ठीक है ना, सीरीज रेजिस्टेंस है। अगर यहाँ पे मैं इसके रिगार्डिंग बात करूँ और यहाँ से इसको क्या दूँ, सप्लाई दे दूँ वी, सप्लाई दूँ वी, तो ऐसे कंडीशन में देखिए अगर मैं टर्नों की संख्या यहाँ से टैपिंग करना शुरू करूँ, सप्लाई यहाँ ना देके यहाँ दूँ, या सप्लाई यहाँ ना देके यहाँ से दूँ, सप्लाई यहाँ ना देके यहाँ दूँ, तीन ऑप्शन है आपके पास कि सप्लाई को टैपिंग कीजिए। इसको सीरीज मोटर में कौन सा मेथड है, ये टैपिंग मेथड है। कौन सा टैपिंग मेथड है? मेथड बहुत सारा होते हैं, इसमें एक टैपिंग होता है, दूसरा बाईपास मेथड होते हैं कि रेजिस्टेंस इसके पैरेलल में लगा दीजिए, है ना। और भी कई मेथड होते हैं कि जो रेजिस्टेंस सीरीज मोटर का कंडीशन है कि इसको दो भागों में तोड़ दीजिए। तो इसमें हम पहले टैपिंग मेथड एक लिया हूँ, हमने क्या लिया, ए में टैपिंग मेथड। टैपिंग मेथड में कहता है अगर सप्लाई जो है इसके साथ कर दीजिए तो इसका मतलब कुछ टर्न आपने छोड़ दिया, कुछ टर्न क्या किया, छोड़ दिया, यही तो होता है। अब ऐसे कंडीशन में कुछ टर्न छोड़ दिया तो ऐसे कंडीशन में आप कह सकते हो कि क्या फ्लक्स का वैल्यू क्या होगा जी, घटेगा कि नहीं, फाइव सीरीज होगा, यहाँ पे फ्लक्स क्या होगा, घटेगा, क्योंकि टर्नों की संख्या घट रहा है ना, टर्नों की संख्या घट रहा है तो फ्लक्स प्रोडक्शन कम होगा कि नहीं। समझिए क्यों, क्योंकि एमएमएफ क्या होता है, एमएमएफ क्या होता है, समानुपाती होता है एन इंटू आई, है ना।
एन इंटू आई। जब टर्नों की संख्या घटा तो एमएमएफ भी क्या करेगा, घटेगा। एमएमएफ घटेगा, इसका मतलब प्रोडक्शन ऑफ फ्लक्स भी क्या होगा, घटेगा। प्रोडक्शन ऑफ फ्लक्स हमेशा डिपेंड करता है किस पे, टर्नों की संख्या पे। टर्नों की संख्या कम होता है तो फ्लक्स क्या होता है, कम। टर्नों की संख्या ज़्यादा होता है तो फ्लक्स क्या होता है, ज़्यादा। अगर यहाँ टैप कर दिया, फिर कोई यहाँ टैप कर दिया, यहाँ टैप किया तो फ्लक्स का मात्रा क्या होगा, कम होता चला जाएगा। अगर टैपिंग आपने इस तरीके से किया, मान लो वन पोजिशन पे टैपिंग किया तो इसका फ्लक्स क्या होगा, कम होगा। देखिए क्या होगा, फाइव एस एच, फाइव सीरीज कम होगा। अगर फाइव सीरीज कम होगा तो स्पीड क्या होगा, स्पीड आपका बढ़ेगा। स्पीड क्या होगा जी, बढ़ेगा। स्पीड क्या होगा, बढ़ेगा। दूसरा पॉइंट पे अगर आपने टच किया सप्लाई को यहाँ से और दूसरा पॉइंट यहाँ से कनेक्ट कर दिया, तो पॉइंट टू पे अगर रहेगा ये तो तब भी सीरीज फ्लक्स क्या होगा जी, इसका घटेगा। सीरीज फ्लक्स क्या होगा, घटेगा। इसका रेजिस्टेंस चूंकि बहुत कम होता है तो करंट का वोल्टेज का ड्रॉप ज़्यादा यहाँ से नहीं होता कि हम ये माने कि रेजिस्टिव ड्रॉप होगा, वो खत्म है। रेजिस्टेंस का मान बहुत कम होता है तो यहाँ कनेक्ट करें, यहाँ यहाँ रेजिस्टेंस का मान बहुत कम होता है। इसीलिए हम कह रहे हैं कि यहाँ अगर करूँ तो अब मशीन के लिए इतना ही फ्लक्स टर्न बचेगा तो फ्लक्स क्या होगा, फिर कमजोर, और ज़्यादा फ्लक्स घटेगा, तो इससे स्पीड क्या होगी मशीन की, और ज़्यादा बढ़ेगी। थर्ड पॉइंट पर कोई कहेगा कनेक्ट कर दूँ, थर्ड पॉइंट पर कनेक्ट कर दूँ तो फाइव सीरीज का फ्लक्स क्या होगा, और कम होगा, और कम होगा तो इसकी स्पीड क्या होगी, और ज़्यादा बढ़ेगी। ये देखिए जितना फ्लक्स कम स्पीड क्या होगा, उतना ज़्यादा बढ़ेगा। वोल्टेज उतना ही है I R A, बाकी तो सब चीज़ मशीन का वही था, है ना। तो क्या मिला इसमें, क्या मिला हमको कि नॉर्मल कंडीशन पे रहे तब जो स्पीड मिलता है, उसके अलग अलग पोजीशन पे टैप करता हूँ तब जो स्पीड मिलता है वो भी हमेशा हर कंडीशन में क्या ज़्यादा। क्या इसके रेटेड यहाँ से सप्लाई के अलावा अगर यहाँ से सप्लाई होता तो जो स्पीड अगर मान लीजिए मिलता बारह सौ आरपीएम, मान लीजिए लेट्स एग्जांपल की बारह सौ आरपीएम मिलता, इस मोटर की स्पीड कितनी होती है बारह सौ आरपीएम। यहाँ कनेक्ट कर देने से कभी क्या हो, ऐसा हो सकता है कि एक हज़ार मिल जाए? नहीं, क्योंकि फ्लक्स कम हो रहा है तो स्पीड क्या होगा और बढ़ ही रहा है, स्पीड क्या हो रहा है बढ़ ही रहा। और यहाँ कनेक्ट कर रहा हूँ फ्लक्स कम हो रहा है तो स्पीड क्या हो रहा है और बढ़ ही रहा। इसका मतलब यहाँ भी क्या एक चीज़ तो क्लियर हो गया, स्पीड जो हमेशा मिलेगा वो क्या मिलेगा, रेटेड स्पीड से ज़्यादा ही। पहले बिना बिना ये टैपिंग की हुई जो जो स्पीड थी उससे ज़्यादा ही स्पीड मिलेगा हर कंडीशन में। एक चीज़ तो यहाँ पे तय हो गया, एक चीज़ तो तय हो गया। तो आप बोलोगे, समझिएगा लॉजिक यहाँ पे, आप कहोगे कि सर एक चीज़ बताओ, शंट मोटर में भी हमने यही देखा, शंट मोटर में आपने देखा कि अगर वहाँ पे एडिशनल रेजिस्टेंस जोड़ देते हैं तो उसका भी स्पीड क्या होता है, बढ़ता ही जाता था। तो फिर सीरीज में भी वही चीज़ है, स्पीड बढ़ता जाता है। तो हम कौन सा मोटर प्रीफर करें, है ना, स्पीड बढ़ाने के लिए हम किस मोटर को प्रीफर करेंगे। तो ध्यान रहे, एक तो यूजेज अपने अपने अकॉर्डिंग के अकॉर्डिंग होता है, कितना टॉर्क चाहिए, कितना क्या चाहिए, लेकिन इन जनरल अगर छोटा मोटा की चीज़ की बात हो तो देखिए यहाँ पे हमने क्या किया, खाली टर्मिनल चेंज किया। टर्मिनल क्या किया, एक टर्मिनल का कनेक्शन यहाँ कर दिया तो इससे कनेक्ट हो गया, फिर टर्मिनल चेंज किया तो यहाँ से कनेक्ट हो गया, तो स्पीड बढ़ा कि नहीं।
ऐसे कंडीशन में कोई रेजिस्टिव ड्रॉप अलग से नहीं है, और रेजिस्टिव ड्रॉप नहीं है तो इस मशीन में जाने वाला, जब कोई रेजिस्टिव एक्स्ट्रा रेजिस्टेंस नहीं लगाया और उसमें कोई करंट भी नहीं जा रहा है, तो मान लीजिए ना करंट जा रहा है, रेजिस्टेंस भी अलग से नहीं है, तो कौन सा ड्रॉप का पावर बचा आपका? आई स्क्वायर आर ड्रॉप बचा। एडिशनल रेजिस्टेंस लग के अगर स्पीड बढ़ रहा है तो उसमें करंट भी आता है और रेजिस्टेंस भी होता है, तो पावर लॉस होता है कि नहीं जी? तो मशीन के अंदर क्षति ज़्यादा होती है, आपकी सप्लाई से लेने वाला एनर्जी ज़्यादा कंज्यूम होता है। ऐसे कंडीशन में क्षति है क्या? आई स्क्वायर आर लॉस आपको दिख रहा है कहीं? एडिशनल रेजिस्टेंस नहीं है तो क्या है, इस टाइप के मोटर हाई स्पीड के लिए प्रीफर करेंगे। सीरीज मोटर को हम क्या करेंगे, टैपिंग वाले मेथड को प्रीफर करेंगे हायर स्पीड के लिए as compare to shunt motor. यहां तक क्लियर होगा। इसीलिए अब ये समझिए, इसीलिए ये जो मिक्सी होता है, आज दिमाग में रखिए मैं किसका लेके आया हूं, मिक्सी। मिक्सी के अंदर कौन सा मोटर होता है, डीसी सीरीज मोटर। कौन सा? डीसी सीरीज मोटर। समझिएगा इसमें क्या करते हैं, ये देखिए डीसी सीरीज मोटर का है, आप सर्चो मार लीजिएगा, है ना। डीसी सीरीज मोटर में देखिए इतने तार इसीलिए निकाले गए, इतने तार क्यों निकाले गए, क्योंकि कनेक्शन कितना होना चाहिए, फील्ड वाइंडिंग इसके ब्रश से कनेक्ट होता, ब्रश का कनेक्शन तो ये रहा, मैं दिखाता हूँ, ये देखिए इसके साथ अटैच होता है। ये मैं तो सब खुलवा लिया था ताकि आपको अच्छे से करूं। ये देखिए इसके अंदर ब्रश लगे होते हैं, इसमें और इसमें ब्रश होते हैं जो यहाँ पे अटैच होता है, किस पे, कम्यूटेटर से, कम्यूटेटर पे जाके अटैच होता है। देखिएगा कम्यूटेटर से अटैच होता है क्योंकि इससे जाके ब्रश घुसेगा। ब्रश अभी बाहर निकला हुआ है, कल दिखाया था मैं आपको। इससे ब्रश घुसाया जाता है, ब्रश इसमें और इसमें निकला रहता है और स्प्रिंग भी लगा रहता है, ऊपर से दबाता है और ये जाके इस ब्रश से अटैच होता है, तो सप्लाई यहाँ पे मिलता है। तो वायर तो कितना चाहिए जी, दो वायर आपका फील्ड का चाहिए, दो कम्यूटेटर। लेकिन यहाँ देखिए कितने वायर हैं, यानी कहीं ना कहीं इस मोटर को ऐसा किया गया, टैप किया गया इसके फील्ड वाइंडिंग से। इसके फील्ड वाइंडिंग में यदि फील्डे से तार निकला हुआ है, सब फील्ड से, फील्ड के बीच बीच में क्या कर दिया गया, टैप टैप कर, टैप कर देने से क्या हुआ, अगर अपन अपन मिक्सी के अंदर क्या करता है, ऐसे घुमाते हैं खट खट खट, तो उससे क्या होता है, कम फील्ड पे गया होगा तो स्पीड बढ़ गया, ज़्यादा फील्ड पे टर्नों पे रहा तो स्पीड घट गया। तो हमारे पास ऑप्शंस होते हैं। तो हमेशा ध्यान रखना, मिक्सी के अंदर किस मोटर का उपयोग होता है, डीसी सीरीज मोटर का। मिक्सी के अंदर किस मोटर का उपयोग होता है, डीसी सीरीज मोटर का। इस चीज़ का दिमाग बैठा लेना है। और कई बार पूछ देगा यूनिवर्सल मोटर, तो हाँ जी universal motor, DC series motor को ही यूनिवर्सल मोटर कहा जाता है। उसमें ध्यान रखिएगा, डीसी सीरीज मोटर को ही यूनिवर्सल मोटर कहा जाता है। आपके एग्जाम में बड़ा क्वेश्चन पूछा जाता है कि यूनिवर्सल मोटर निम्न में से किसका एक प्रकार है, तो DC series motor is a one of the type of universal motor. Clear ना? क्यों होता है, स्पेशल मशीन में पढ़ेंगे किसके बारे में, डीसी सॉरी यूनिवर्सल मोटर में। स्पेशल मशीन में पढ़ेंगे यूनिवर्सल के बारे में, तो वहां बताऊंगा कि किस तरीके से डीसी सीरीज मोटर एक यूनिवर्सल मोटर होता है। तो आपको क्लियर कॉन्सेप्ट हो गया। अगर मिक्सी में ऑप्शन पूछे तो डीसी सीरीज मोटर, नहीं ऑप्शन हो डीसी सीरीज मोटर तो यूनिवर्सल मोटर। आपको ये नहीं पूछेगा सर दोनों होगा तो नहीं, क्योंकि सीरीज मोटर ही यूनिवर्सल मोटर है।
है ना। और नहीं अगर दोनों हो गया तो यूनिवर्सल को टिक करेंगे, क्योंकि यूनिवर्सल तो क्या होता है, यूनिवर्सल जो एसी डीसी दोनों पे काम करे, है ना, तो वो ज़्यादा सुटेबल होगा। लेकिन दिमाग में रहे DC series motor is a universal motor. यहाँ पे ये डीसी मशीन ही है, ये क्या है, डीसी मशीन। आई होप आपको कोई ये क्वेश्चन तो मिक्सी वाला कभी छूटेगा ही नहीं दिमाग में, प्रैक्टिकल हो गया आपके लिए तो। चलिए, तो यहाँ तक हमने ये अचीव किया, कोई कंफ्यूजन ऐसे कंडीशन में नहीं हुआ। देखो बहुत सारे प्रकार हैं, ज़्यादा पढ़ने की झेल झटपट नहीं है, जितने टैप पढ़ोगे ना इसमें अलग से यहाँ पे रेजिस्टेंस करके टैपिंग हटा के और प्रोसेस होता है, यहाँ पे रेजिस्टेंस लगा दो तब बाईपास होता है करंट, तो कर इसका फ्लक्स क्या होता है, घटता है तो भी होता है। या फिर इस इसी फील्ड को दो भागों में तोड़ दिया जाता है, इसी फील्ड को क्या करते हैं, दो भागों में तोड़ देते हैं, उससे एमएमएफ घटता है, एमएमएफ घटता है तो क्या होता है, फ्लक्स घटा, फ्लक्स घटा तो उसका स्पीड क्या होता है, बढ़ जाता है। वो भी एक तरीका होता है, पर बहुत सारे मेथड है, आपको नोट दे दूंगा, आप देख लेना, बाकी इतने करने की जरूरत नहीं। एक चीज़ याद रखना, सीरीज मोटर में भी हमेशा स्पीड बढ़ाई जा सकता, घटाया नहीं जा सकता। जो रेटेड फ्लक्स के करस्पॉन्डिंग, रेटेड फील्ड की वाइंडिंग के करस्पॉन्डिंग कभी भी फ्लक्स आपका क्या हो सकता है, जो क्योंकि वाइंडिंग एक बार हो गया तो फील्ड का टर्न तो कंप्लीट है, अब पीछे से टेप कर सकते हैं, ज़्यादा तो बढ़ा नहीं सकते, तो स्पीड हमेशा क्या हो सकता है, बढ़ सकता है, घट नहीं सकता। तो सीरीज मोटर हो या शंट, सीरीज हो या शंट, Flux Control Method में क्या अचीव किया, यही सब कंक्लूजन दिमाग में रखना है। Flux Control Method में ये अचीव किया कि रेटेड स्पीड से ज़्यादा ही स्पीड मिलता है, कम स्पीड नहीं मिलता। अगर रेटेड स्पीड इस मशीन का बारह सौ आरपीएम था तो तेरह सौ, चौदह सौ, पंद्रह सौ मिलेगा, कभी हज़ार नहीं मिल सकता। तो स्पीड कंट्रोल तो हुआ, लेकिन स्पीड बढ़ेगा, घटा नहीं। तो किसमें घटेगा हम देखते हैं। ओके, आई होप यहाँ तक कोई कंफ्यूजन नहीं रहा होगा। चलिए आगे डिस्कस करते हैं। तो आज के लिए इतना ही। Good luck, have a nice day.